Very good morning student. बेटा क्लास स्टार्ट करेंगे आज CURRENT AFFAIRS की, और बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं आपके एग्जाम में, यहाँ से एक नंबर आ सकता है, ठीक है ना। और आप सबको मालूम है कि एक नंबर से काफ़ी बच्चों का सिलेक्शन हो भी सकता है और रह भी सकता है, है ना। पॉइंट टू फाइव से लाखों बच्चे कट जाते हैं बेटा, लाखों बच्चे आपसे आगे भी निकल सकते हैं, आपसे पीछे भी रह सकते हैं पॉइंट टू फाइव से। तो बहुत अहमियत होती है एक एक नंबर की, ठीक है ना। तो देखते हैं इसमें से CURRENT AFFAIRS की आज की क्लास में first question, Kuno national park किस राज्य में है? आजकल ये कुनो नेशनल पार्क बड़ा सुर्खियों में है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नामीबिया से लाए गए चीते यहाँ रखे गए थे, जिनमें से बहुत सारे चीतों की, लगभग नौ चीतों की वहां पर डेथ हो चुकी है, है ना। इसलिए ये सुर्खियों में है। आपसे यहाँ से नेशनल पार्क से एक क्वेश्चन आ सकता है, और वैसे भी नेशनल पार्क से क्वेश्चन बनता ही बनता है। आप कोई भी एग्जाम उठाइए, वहां उस पेपर में नेशनल पार्क से क्वेश्चन बन जाता है। तो ये तो और भी करंट से रिलेटेड हो गया, तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया, कुनो नेशनल पार्क किस राज्य में है? क्या आप लोगों ने सोचा? हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड। सोच लिया आंसर? आंसर मैं बता दूं आपको, आंसर है इसमें मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में यह नेशनल पार्क है जहां पर नामीबिया अफ्रीका से लाए गए चीतों को यहां रखा गया था, जहां पर, जहां पर काफी सारे चीतों की वहां डेथ हो चुकी है। क्योंकि हमारा जो एटमॉस्फेयर है, हमारा जो क्लाइमेट है, वो इस तरह का नहीं है। और चीता एक भागने वाला एक जानवर होता है, बहुत तेज स्पीड होती है चीते की, एक सौ दस किलोमीटर पर आवर तक उसकी स्पीड होती है, सबसे फास्टेस्ट एनिमल है दुनिया का, ठीक है ना चीता। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है बेटा, ठीक है। तो काफ़ी सारे जो समझदार इंसान थे वो बोल रहे थे कि इंडिया का जो एटमॉस्फेयर है, जलवायु है, जो भी वातावरण है, यहाँ चीतों के लिए नहीं है, लेकिन फिर भी लाए गए वो काफ़ी चीतों की यहाँ डेथ भी हो चुकी है मध्य प्रदेश के अंदर। मध्य प्रदेश की बात करूँ तो मध्य प्रदेश में बहुत सारे नेशनल पार्क हैं, जैसे कि बांधवगढ़, जैसे कि कान्हा नेशनल पार्क, जैसे Madhav national park, Satpura national park, ठीक है। इस तरह से काफ़ी सारे नेशनल पार्क हैं मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। उत्तर प्रदेश के अंदर, उत्तर प्रदेश में के अंदर दुधवा चंद्रप्रभा नेशनल पार्क है। उत्तराखंड के अंदर भारत का सबसे पहला नेशनल पार्क उत्तराखंड के अंदर था जिम कॉर्बेट, जिसका नाम अब क्या हो गया, रामगंगा नेशनल पार्क अभी हो गया। किसका नाम पड़ा Ramganga? Jim Corbett national park का नाम अभी क्या हो गया, रामगंगा हो गया, ठीक है ना। तो ये काफी अच्छे क्वेश्चंस हैं यहाँ। हिमाचल प्रदेश में आप कर सकते हो खीर गंगा, ठीक है, मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, कुनो, माधव, सतपुड़ा, तो ये काफ़ी सारे नेशनल पार्क हैं। उत्तर प्रदेश में चंद्रप्रभा, दुधवा, उत्तराखंड में Rajaji, Jim Corbett national park है ये, और नंदा देवी नेशनल पार्क है। नंदा देवी तो भारत में एक ऐसी हाईएस्ट माउंटेन पीक है जो अंडर इंडिया, भारत के कंट्रोल में जो सबसे ऊंची चोटी है वो नंदा देवी है, है ना। वैसे भारत में सबसे ऊंची चोटी बताई जाती है जो एक डिस्प्यूटेड भी है, जिसका नाम है क्या, K two, K two situated in P O K, K two Godwin Austen, ठीक है, कहाँ पर है ये, लेकिन ये पीओके में है। और भारत के अंदर उस पर भी थोड़ा सा विवाद है, कंचनजंगा, कंचनजंगा भारत की सबसे ऊंची चोटी बताई जाती है जो भारत के कंट्रोल में है, लेकिन इस पर भी अपना दावा करता है नेपाल, क्योंकि नेपाल हिमालय के दायरे में आती है तो थोड़ा सा पार्ट उधर भी होता है, तो कंचनजंगा। लेकिन पूरी तरह से जो कंट्रोल में है वो अपने इंडिया में, वो उत्तराखंड के अंदर नंदा देवी, ठीक है ना। तो इस तरह से क्वेश्चन आता है। नंदा देवी एक नेशनल पार्क भी है। ओके, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए बेटा, दुनिया के सबसे बड़े म्यूजियम युगे युगीन भारत का निर्माण भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया जाएगा? तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया बेटा। सबसे बड़े म्यूजियम, देखो म्यूजियम है ये सबसे बड़ा, तो इसका निर्माण अभी नई दिल्ली में किया जाएगा। नरेंद्र मोदी ने ये बात बोल दी, घोषणा कर चुके हैं कि नई दिल्ली में विश्व का सबसे बड़ा म्यूजियम युगे युगीन का जो है निर्माण किया जाएगा, क्योंकि भारत में दिल्ली में ही राष्ट्रीय संग्रहालय भी है और वहीं पर ये सबसे बड़ा म्यूजियम बनाया जाएगा नई दिल्ली के अंदर। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, हाल ही में किसे लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार द्वारा सम्मानित किया गया? तो ये कौन से आदमी हैं जिनको लोकमान्य तिलक पुरस्कार से संबोधित किया गया? तो ये है नरेंद्र मोदी। श्री नरेंद्र मोदी जी भारत के जो प्रधानमंत्री हैं, उनको लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये लोकमान्य तिलक हैं कौन, थोड़ा सा मैं इनके बारे में आपको बताऊं। लोकमान्य तिलक, लोकमान्य तिलक बेटा ये एक उपाधि दी गई थी, उनको जाना गया था इस नाम से, किन को? बाल गंगाधर तिलक को, बी जी तिलक, बाल गंगाधर तिलक, जिनका बर्थ, जिनका बर्थ 23 जुलाई को हुआ था, ठीक है, जो मैंने बताया था बाल गंगाधर तिलक, इनका जन्म 23 जुलाई को हुआ था। और ये जो बीजी तिलक हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट, इन्होंने अपना योगदान दिया है भारत की आज़ादी में, बहुत बड़े स्वतंत्रता सेनानी माने जाते हैं BG Tilak. Home rule league की स्थापना इन्होंने पूना में की थी। कहां पर की थी? पूना में। होम रूल लीग की स्थापना बाल गंगाधर तिलक ने पूना में की थी। एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना कहाँ पर? मद्रास में की थी। तो बीजी तिलक ने ये शिवाजी उत्सव मनाना स्टार्ट किया, गणेश उत्सव मनाना स्टार्ट किया कहाँ पर? महाराष्ट्र में। शिवाजी उत्सव, गणेश उत्सव बीजी तिलक ने स्टार्ट किए थे, ये महाराष्ट्र में उन्होंने किए थे। तो बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। लोकमान्य उन्हीं को बोला जाता था जब वो जेल के लिए, उनको जेल में जेल में सजा काटी थी उन्होंने, और उस सजा के चलते उनको उपाधि दी गई थी उस समय, वो उपाधि थी लोकमान्य तिलक। तो ये लोकमान्य तिलक का राष्ट्रीय पुरस्कार किसको मिला है? ये नरेंद्र मोदी जी को मिला है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए बेटा, स्टैंड एलोन त्रिपक्षीय शिखर सम्मेलन में यूएसए व जापान किस अन्य देश के साथ पहली बार इसका आयोजन करेंगे? तो ये कौन से देश के साथ ये अपना स्टैंड एलोन शिखर सम्मेलन किया जाएगा? तो इसका आंसर है साउथ कोरिया, ब्रिटेन, फ्रांस या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर बेटा इसमें साउथ कोरिया। साउथ कोरिया के साथ मिलेंगे कौन कौन? यूएसए, जापान। तो ये साउथ कोरिया को भी इन्होंने अपने साथ में लिया है और ये किसको काउंटर करेंगे? ये नॉर्थ कोरिया को, उत्तर उत्तर कोरिया में जो तानाशाह हैं वो किम जोंग हैं। कौन है डिक्टेटर वहां पर? किम जोंग। तो ये किम जोंग को घेरने के लिए, उसको एक तरह से काउंटर करने के लिए उन्होंने ये ये स्टैंड एलोन त्रिपक्षीय शिखर सम्मेलन का आयोजन किया है। इसमें तीन देश रहेंगे, यूएसए, जापान और साउथ कोरिया। ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्मेष और उत्कर्ष उन, उन्मेष और उत्कर्ष उत्सव का उद्घाटन कहाँ किया? Where has President Draupadi Murmu innovated the Unmesh and Utkarsh festival? तो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये चला हुआ है अभी एक अगस्त से लगभग, ये अगस्त के महीने में अभी 6 अगस्त तक रहेगा, ये 6 अगस्त तक रहेगा। इसका आयोजन द्रौपदी मुर्मू ने कहां पर किया? भोपाल में किया है, ये भोपाल में चला है। मैं थोड़ा सा इसके बारे में बताऊं, जो उन्मेष उत्सव है, उन्मेष, इसमें ये दुनिया भर के जो साहित्यकार हैं उनके लिए है, साहित्य से संबंधित है ये। एशिया का सबसे बड़ा साहित्य फेस्टिवल है, Asia's biggest literature festival, Asia's biggest literature festival Unmesh. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, इनको लिख लेना, ठीक है। उन्मेष एशिया में सबसे बड़ा साहित्य का फेस्टिवल है। और उत्कर्ष कैसा है? उत्कर्ष, उत्कर्ष जो होगा वो अपना जो, जो फोक डांस है, अपना जो लोक नृत्य है, या फिर लोक जो भी कलाकार हैं, लोक कलाकार हो गए, जनजातीय कलाकार हो गए, उनसे संबंधित है। लोक और जनजातीय फेस्टिवल से संबंधित है ये, ठीक है। मैं लिख दूं इसके बारे में भी, लोक व जनजातीय लोक व जनजातीय फेस्टिवल से संबंधित कौन सा है? उत्कर्ष। ओके, और साहित्य फेस्टिवल कौन सा है? उन्मेष। इनका उद्घाटन द्रौपदी मुर्मू ने भोपाल में किया है। भोपाल किसकी राजधानी? मध्य प्रदेश की, ठीक है ना। शिवराज सिंह चौहान वहां पर सीएम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नाइन्थ मालाबार नदी महोत्सव, नदी महोत्सव कहां पर शुरू किया गया? नाइन्थ मालाबार, देखो मालाबार के नाम से तो आप समझ चुके होंगे, जो बच्चा, जो बच्चा मुझसे पढ़ता है, जो ज्योग्राफी ऑफलाइन क्लास लेता है, वो तो एक सेकंड में समझ गया होगा मालाबार का नाम आते ही। तो मालाबार जो नदी महोत्सव है, यानी मालाबार जो समुद्र तटीय रेखा है, वो अपनी कहाँ पर, इससे आपको ऐसे भी हेल्प मिलेगी, केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका, महाराष्ट्र। तो आंसर इसका मालाबार का कहाँ पर है? केरला में होगा बेटा, ठीक है ना। मैं थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार से बताऊं। इस तरह से अपना ये साउथ इंडिया है, ठीक है ना। साउथ इंडिया में अपना जो गुजरात से गोवा तक की जो कोस्ट लाइन है, इसका नाम है Konkan coast line, Konkan coast line. फिर गोवा से, गोवा से कर्नाटक जो कोस्ट लाइन है, इस कोस्ट लाइन का नाम है केनरा कोस्ट लाइन। फिर गोवा से कन्याकुमारी तक, गोवा से कन्याकुमारी तक जो कोस्ट लाइन है उसका नाम है मालाबार, मालाबार कोस्ट लाइन, ठीक है। और फिर कन्याकुमारी से गोदावरी डेल्टा जो कोस्ट लाइन है इसका नाम है कोरोमंडल, कोरोमंडल कोस्ट लाइन। और उसके बाद गोदावरी डेल्टा से कृष्णा डेल्टा वाली जो कोस्ट लाइन है इसका नाम है गोलकोंडा तट, गोलकोंडा तट, ठीक है। उसके बाद कृष्ण, गोदावरी डेल्टा से वेस्ट बंगाल तक, गोदावरी डेल्टा से वेस्ट बंगाल तक जो कोस्ट लाइन है उसका नाम है नॉर्थ सिरकार कोस्ट लाइन। तो ये कोस्ट लाइन मैंने आपको बताई है, तीन इस साइड है और तीन इस साइड है। तो आप देख सकते हो मालाबार कोस्ट लाइन किस साइड है। मालाबार कोस्ट लाइन ये तमिलनाडु वाले राज्य कंप्लीट जो, सॉरी कंप्लीट जो केरला स्टेट है इसके अंदर वो कंप्लीट इसमें आ जाएगा। तो मालाबार, नोवा मालाबार नदी महोत्सव स्टार्ट किया गया है केरला के अंदर। अब यहां पर मैंने कुछ और भी क्वेश्चंस आप लोगों को बताए थे कि भारत में जो अराइवल मानसून है, सबसे पहले मानसून भारत में किधर आता है, वो मालाबार कोस्ट लाइन पर आता है। मालाबार तट पर स्टेट पूछा जाए तो भारत में सबसे पहले मानसून कहां पर दस्तक देता है, वो केरला में दस्तक देता है। जबकि भारत में रिट्रीट मानसून सबसे लास्ट में किधर आता है, तमिलनाडु में कोरोमंडल तट पर आता है। भारत का लौटता हुआ मानसून सबसे लास्ट में कहां पर बारिश कराता है, इन ऑटम सीजन। तो ऑटम सीजन में कोरोमंडल कोस्ट लाइन पर रेनफॉल होती है सबसे लास्ट में। अराइवल मानसून से सबसे पहले मानसून से केरला में बारिश होती है मालाबार तट पर, ठीक है ना। इस तरह से इन क्वेश्चंस को आप याद कर सकते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं।
राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस ये एक अगस्त को अभी मनाया गया। ये जो भी पर्वतारोही होते हैं हमारे, उनको उनको सम्मान देने के लिए, उनका हौसला बढ़ाने के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष एक अगस्त के दिन, ठीक है ना। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कौन-कौन पर्वतारोही हैं हमारे मेन मेन सबको मालूम है। जैसा कि मैं आपको बताऊं, कुछ मैं संतोष यादव की बात करता हूं सबसे हटके। संतोष यादव जी भारत की एकमात्र ऐसी महिला जो माउंट एवरेस्ट पर दो बार फतेह पा चुकी है। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली एकमात्र भारतीय महिला संतोष यादव, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट पॉइंट हम बात करते हैं आगे। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन कौन से शहर में किया जाएगा? यहां पर शहर पूछा है बेटा, ठीक है ना। कौन से शहर में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? तो ये शहर होगा जोहान्सबर्ग। जोहान्सबर्ग कौन से देश में? Johannesburg South Africa country, South Africa country, ठीक है ना। <clears throat> और ब्रिक्स में कौन कौन से देश शामिल हैं बेटा? ब्रिक्स में कौन कौन से देश शामिल हैं? ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और South Africa. Brazil, Russia, India, China, South Africa. तो ये ब्रिक्स देश हैं। इसका आयोजन, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन कौन से शहर में किया गया है अभी? जोहान्सबर्ग में। जोहान्सबर्ग कहां पर है? साउथ अफ्रीका में। जोहान्सबर्ग की मैं एक चीज और आपको बताऊं, जोहान्सबर्ग में विश्व की सबसे बड़ी गोल्ड माइन है। गोल्ड माइन यानी सोने की खान। जोहान्सबर्ग में विश्व की सबसे बड़ी गोल्ड माइन, सबसे ज्यादा सोना इस खान से निकला माना जाता है, है ना। काफी बड़े क्षेत्र में है साउथ अफ्रीका में। एनसीईआरटी में पढ़ोगे तो आपको जोहान्सबर्ग आपको आराम से दिखेगा, वहां पर देख सकते हो, ठीक है ना। बीजिंग किधर है? बीजिंग चाइना में। मॉस्को किधर है? ये मॉस्को रशिया की कैपिटल है, बीजिंग चाइना की कैपिटल है, न्यू दिल्ली ये भारत का है। तो यानी कि सारे के सारे शहर ही इसमें ब्रिक्स के दिखा रखे हैं, लेकिन जोहान्सबर्ग है अब की बार शिखर सम्मेलन का आयोजन करता, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। हॉकी की एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का आयोजन किस देश में हो रहा है? तो ये हॉकी का आयोजन अभी चला हुआ है, ये 12 अगस्त तक चला हुआ है, अभी चलेगा। ये इंडिया में चला हुआ है, साउथ इंडिया में। कहाँ पर चला हुआ है? इंडिया में, ठीक है ना। एशियन चैंपियनशिप है बेटा ये, और इसका आयोजन इंडिया में हो रहा है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट। अब तक का सबसे ज्यादा वजन वाले जानवर का जीवाश्म, जो कि एक प्राचीन व्हेल मछली है, वह कहां से मिला है? इसके जो फॉसिल्स हैं ये कहां से फाउंड किए गए हैं अभी, जो कि एंशिएंट व्हेल है एक, तो इसके जो फॉसिल्स हैं हमें, इसके जीवाश्म हमें पेरू देश से मिले हैं। पेरू का जो ओशियन एरिया है वहां पर इसके हमें फॉसिल्स मिले हैं देखने को, जो कि बहुत ही भारी है। ये लगभग 3.9 करोड़ वर्ष पहले का बताया जाता है। बहुत ही भारी, जो डायनासोर से भी जो हैवी है। इसका रीढ़ की हड्डी का एक छोटा सा भाग मिला है, रीढ़ की हड्डी का एक छोटा सा टुकड़ा मिला है, भाग मिला है, जो कि 100 किलो से ज्यादा वजन तो उसी का है।
सौ किलो से ज़्यादा वजन तो उस, उसी का है और ये कहाँ पर मिला है? पेरू में। देखो इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो पेरू में सबसे भारी वजनी जो प्राचीन व्हेल है उसका उसका जीवाश्म हमें मिल चुका है, ठीक है ना। ओके, नेक्स्ट पॉइंट, किस देश ने अमेरिका के साथ, किस देश ने अमेरिका के साथ सुरक्षा समझौते को मंजूरी दी है? तो ये कौन सा देश होगा? श्रीलंका, भारत, नेपाल या पाकिस्तान? देखो आवश्यकता अभी सबसे ज्यादा किसको थी? पाकिस्तान को। तो पाकिस्तान को वो मिल चुका है। पाकिस्तान को लगभग तीन करोड़ तीन अरब डॉलर की, सॉरी, पाकिस्तान को लगभग तीन अरब डॉलर की सहायता भी आईएमएफ के द्वारा की जाने की मंजूरी मिल चुकी है। आईएमएफ बोले तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जिसका हेड ऑफिस यूएसए के अंदर है। आईएमएफ के द्वारा तीन अरब डॉलर की सहायता की मंजूरी मिल चुकी पाकिस्तान को, ठीक है, जिसका हेड ऑफिस किधर है? यूएसए के अंदर है। ओके, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। तीरंदाजी में भारत की कौन सी सबसे कम उम्र की खिलाड़ी वर्ल्ड चैंपियन बनी है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जो कि अभी तीरंदाजी का मुकाबला जो वर्ल्ड चैंपियनशिप का जो कि बर्लिन जर्मनी में चला हुआ था, कहां पर चला हुआ था? बर्लिन जर्मनी में। तो भारत ने इस तीरंदाजी वर्ल्ड चैंपियनशिप में टोटल 11 मेडल जीते हैं, 6 स्वर्ण पदक जीते हैं, एक इसमें रजत पदक जीता है और 4 इसमें अपने कांस्य पदक जीते हैं, यानी 6 तो गोल्ड हैं और एक सिल्वर है और 4 इसमें ब्रॉन्ज मेडल हैं। तो इसमें जो सबसे कम उम्र की महिला ने वर्ल्ड चैंपियनशिप जो बनी है, रिकॉर्ड कायम किया है, वो है अदिति गोपीचंद स्वामी। अदिति गोपीचंद स्वामी सबसे कम उम्र की महिला, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखिए, यूक्रेन में शांति को लेकर किस देश में बातचीत का आयोजन किया जा रहा है? देखो काफी समय से यूक्रेन और रशिया वॉर चली हुई है, तो संभावनाएं तलाशी जा रही हैं अभी भी कि कहीं ना कहीं कैसे भी करके शांति स्थापित हो जाए। तो शांति का जो एक तरह से आयोजन की करने की जो कोशिश की जा रही है, वो अब की बार कौन से देश में बातचीत का आयोजन किए जाने की संभावनाएं हैं या चल रहा हुआ है? तो ये यूक्रेन में शांति को लेकर सऊदी अरब के अंदर, सऊदी अरब में बातचीत का आयोजन किया जा रहा है। कौन से कंट्री में? सऊदी अरब के अंदर। ओके, लास्ट क्वेश्चन देखिए, किस देश की अदालत ने सिखों के कृपाण रखने के कानून को बदल दिया है? अब जो सिख्स हैं, जो सरदार हैं, जो सिख कम्युनिटी है, वो अपने पास में क्या रखती है? एक चाकू जैसा कृपाण रखती है। क्या बोलते हैं उसको? कृपाण, अपनी सुरक्षा के लिए। क्योंकि सिखों को रखने की ये इजाजत होती थी, क्योंकि सिख धर्म में वो पांच चीजें अपने पास रख सकते हैं। पांच चीजें एक सिख के पास, एक सरदार के पास, एक सच्चे सिख के पास होनी ही चाहिए थी, है ना। तो ये पांच चीजें क्या थी? केश, कड़ा, केश बोले तो बाल, कड़ा, कड़ा मतलब उसका जो हाथ में कड़ा पहनते हैं कड़ा, कंघा जो कंघी करते हैं, कृपाण जो कि हाथ में चाकू जैसी चीज होती है उसको कृपाण बोलते हैं, और कच्छ यानी निक्कर टाइप, ठीक है ना। तो ये पांच चीजें उनके पास होनी चाहिए, जिसमें से अभी ये कानून बदल दिया कि वो कृपाण नहीं रख सकते, क्योंकि ये एक खतरनाक चीज होती है कृपाण को लेकर, क्योंकि एक तरह से वेपन्स माना जाता है, हथियार माना जाता है, ठीक है ना। तो इसलिए कौन से देश ने अभी अपने कानून में ये बदलाव कर दिया कि सिख नहीं रख पाएंगे, तो ये आंसर होगा कौन सा? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की अदालत ने सिखों को कृपाण रखने के कानून को बदल दिया है, ठीक है ना। तो काफी अच्छे क्वेश्चंस हैं बेटा, इन सबको नोट करना है। क्लासेस को लाइक भी किया करो, काफी बच्चे क्लासेस देख लेते हैं, काफी अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन आप लाइक करना भूल जाते हो क्या? लाइक कीजिए, क्लासेस को शेयर भी कीजिए। बहुत ही जल्दी मैं लाइव सेशन लेके आऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है बेटा। आज के लिए काफी है, thank you very much.